Hello everyone, welcome back to my channel Vimla style. So आज मैं बनाने जा रही हूँ एक DIY makeup setting spray. जो ऑनलाइन या मार्केट में सेटिंग स्प्रे मिलते हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। आज मैं बताऊंगी आप घर पर कैसे बजट में मेकअप सेटिंग स्प्रे बना सकते हैं। आप इसे घर पर ही डेली यूज करने वाली चीज़ों से बना सकते हैं। मैं ऑनलाइन साइट पर चेक की थी तो वो बहुत वो सभी छः सात सौ के ऊपर ही मिल रहे थे। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं घर पे डेली यूज़ करने वाली चीज़ों से ही बनाऊं, जो कि बहुत ही ज़्यादा Affordable भी हो। तो आइए देखते हैं ये मैं DIY makeup setting spray कैसे बनाती हूँ और ये मेकअप fixing spray कैसे बनाती हूँ। तो इसमें से सबसे पहले मुझे चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि पहला है ग्लिसरीन और दूसरा है एलोवेरा जेल, आप कोई भी ब्रांड कोई सी कंपनी ले सकते हैं। और ये तीसरा है जो मेरा गुलाब जल, गुलाबी जल, और ये कोई सा भी एम्प्टी बॉटल आप ले सकते हैं इस तरीके से। या फिर आपके ये तो मेरा क्या था कि पहले इसमें था प्राइमर, तो ये ख़त्म हो चुका था, तो मैं उसे अच्छे से साफ़ करके ले ली हूँ। अगर आपके पास ना हो तो आप लोकल मार्केट से या ऑनलाइन आप इसे ले सकते हैं। इससे पहले मैं बताना चाहती हूँ आपको कि मेकअप सेटिंग स्प्रे का क्यों यूज करना चाहिए और कब यूज करना चाहिए। मेकअप सेटिंग स्प्रे मेकअप करने से पहले भी लगा सकते हैं, ताकि जो भी हम अपने फेस पर मेकअप करें वो अच्छे से स्टिक कर जाए और अच्छे से ब्लेंड कर जाए। और मेकअप करने के बाद भी मेकअप सेटिंग स्प्रे का यूज करना चाहिए, ताकि जो भी हम फेस पर लगाएं कंसीलर, फाउंडेशन, पाउडर, वो वो लॉन्ग लास्टिंग चले। इसलिए हमें मेकअप सेटिंग स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है। लगभग मेकअप चार से पाँच घंटे में उतरने लगता है। अगर हम मेकअप सेटिंग स्प्रे का यूज करते हैं तो मेकअप जल्दी से नहीं उतरेगा, इसलिए हमें मेकअप सेटिंग स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है। आइए इसे बनाना देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। मैं एक गिलास ली हूँ जिसमें मैं सारी चीज़ें मिक्स करूँगी और मैं उसमें गुलाब जल डालूँगी। मैं इसमें गुलाब जल उतना ही डालूँगी जितना हमारे पास खाली स्प्रे बॉटल है उसमें आ जाए, उसके अकॉर्डिंग मैं गुलाब जल डालूँगी। तो मैंने गुलाब जल की मात्रा इतना ले ली हूँ। उसके बाद मैं एक चौथाई चम्मच ग्लिसरीन डालूँगी और एक चम्मच मैं यहाँ पे एलोवेरा जेल लूँगी। फिर मैं इसे मिला लूँगी। मेरे गुलाब जल की मात्रा कम है, इसीलिए मैं एक चम्मच लूँगी। अगर इससे अधिक होता तो मैं दो चम्मच लेती। उसके बाद मैं इसे एम्प्टी बॉटल में शिफ्ट कर लूँगी, स्प्रे बॉटल में।
फिर मैं इसे सेक कर दूँगी। इस makeup settings spray में जो मैं एलोवेरा जेल का यूज़ की हूँ, ये क्या करता है कि ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है और हाइड्रेट करता है और ये एक्ने पिंपल से भी बचाता है। इसमें जो मैं ग्लिसरीन का यूज़ की हूँ, ये क्या करता है कि आपके मेकअप को स्मूथ बनाता है, मॉइस्चराइज करता है और मेकअप को स्टिक होने में भी मदद करता है। और जो मैं इसमें रोज़ वाटर का यूज़ की हूँ, ये क्या करता है कि ये आपकी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, ग्लोई करता है और कूलिंग एंड रिफ्रेशिंग इफेक्ट देता है। तो ये मेकअप जो settings spray है, ये इसमें मैं एलोवेरा जैसे जेल का यूज़ की हूँ और ग्लिसरीन का यूज़ की हूँ, गुलाब जल का, और मैंने इसमें ये वाटर का यूज़ नहीं की हूँ। अगर मैं इसमें वाटर का यूज़ की होती तो शायद ये बहुत दिनों तक नहीं चलता, लेकिन मैंने इसमें वाटर का यूज़ नहीं की तो ये काफ़ी दिनों तक चलेगा, ये ख़राब नहीं होगा। आप कितना दिन भी चाहे तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसे प्राइमर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं और मेकअप करने के बाद makeup settings spray के रूप में भी आप इसे यूज कर सकते हैं। अगर आपको आज की ये वीडियो मेरी यूजफुल लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा।